तो पेटीएम पेमेंट बैंक का अगर आपका भी KYC verification pending है तो उसे कैसे सक्सेसफुल करें? सबसे पहली बात कि पेटीएम पेमेंट बैंक में अगर आपको केवाईसी करवाना है तो इसके कुछ नियम हैं, जिसमें केवाईसी बैंड है, लेकिन इसके केवाईसी जो सिस्टम है वो ऑन है, यानी कि आप किसी भी केवाईसी सेंटर से या ईमेल केवाईसी करवा सकते हैं। ईमेल केवाईसी और केवाईसी पॉइंट पे कैसे करवाते हैं? सबसे पहले देखिए, अभी जो केवाईसी बैंकिंग एजेंट है वो कुछ ही एजेंट के पास स्टार्ट हुआ है। अगर आप सोचेंगे कि हमारे सभी, आप जिस भी एरिया से रहते हैं उस एरिया या स्टेट, सिटी, जो भी सिटी से बिलोंग करते हैं, अगर उस सिटी में आप पता करेंगे तो हो सकता है आपको सिटी में बहुत ही कोई बोले कि नहीं, हमारे यहाँ केवाईसी अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है या अभी उनके पास स्टार्ट सिस्टम नहीं दिया गया है केवाईसी को लेकर, जिसमें न्यू केवाईसी। और मान लीजिए किसी का केवाईसी verification Pending है, यानी कि उनका पहले से ही डॉक्यूमेंट्स verification Pending है, तो ऐसे में उनको क्या करना है? सबसे पहले देखिए, ये जो पेटीएम पेमेंट बैंक का जो हेल्पलाइन ईमेल है, ईमेल आपको गूगल पे मिल जाएगा या पेटीएम पेमेंट यूज़ करते हैं ऐप, पेटीएम ऐप, या पेटीएम अगर नया भी यूज़ करते हैं, पेटीएम ऐप ओपन करेंगे उसमें भी आपको हेल्प 24 आवर्स हेल्पलाइन में ईमेल देखने को मिल जाएगा। उस ईमेल पे आपको क्या करना है, सबसे पहली बात, अगर आपको पास वहाँ पे से भी ईमेल नहीं मिलता है, डिस्क्रिप्शन में ईमेल है, उस ईमेल पे आप जा सकते हैं। इस ईमेल में आपको सिर्फ अपना जो phone number Paytm payment bank के साथ लिंक है उस फ़ोन नंबर को आपको देना है। उसके बाद आपका जो अकाउंट के साथ रजिस्टर करना चाहते हैं, जो आपने डॉक्यूमेंट सबमिट किए हैं ऑनलाइन थ्रू या वीडियो के वैसे के थ्रू या जो भी जैसे भी सबमिट किया जाए, अगर डॉक्यूमेंट्स verification Pending है उसी डॉक्यूमेंट्स का आपको जेरोक्स कॉपी निकलना है और नीचे जेरोक्स के नीचे आपको एक सिग्नेचर करना है। जो जिस अकाउंट के अकाउंट होल्डर है जो भी, या डॉक्यूमेंट्स जिसके नाम पे भी है, जिसके नाम पे भी आप अकाउंट ओपन करवा रहे हैं, उस डॉक्यूमेंट्स के नीचे उनका सिग्नेचर होना चाहिए। सिग्नेचर करने के बाद आपका जो भी पेटीएम पेमेंट बैंक का हेल्पलाइन ईमेल है उसमें आपको आ, अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड दोनों डॉक्यूमेंट्स और एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो ईमेल करना है। ईमेल में आपको तीनों डॉक्यूमेंट्स अटैच करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में, ना कि फ़ोटो। आप फ़ोटो ऐड नहीं कर सकते पीडीएफ फॉर्मेट में, क्योंकि पीडीएफ क्लियर होता है। उसके बाद आपको उसी ईमेल में आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ और आपका पैन कार्ड नंबर और आपका जो फ़ोन नंबर रजिस्टर्ड है उस सभी चीज़ को मेंशन करना होगा। उसके बाद इसे सेंड करना होगा और ये वेरिफिकेशन आपका मिनिमम 15 डेज लेंगे, यानी कि पेटीएम पेमेंट बैंक जो आपको केवाईसी verification Pending था वो सक्सेसफुली करने के लिए minimum Paytm payment bank 15 days का टाइम लेती है, जिसमें कभी-कभी इसमें एक साल का भी, सॉरी, एक महीने का भी समय लग सकता है।
और पेटीएम पेमेंट बैंक का केवाईसी वेरिफिकेशन या केवाईसी ऑन होने का समय जो है वो फिलहाल मार्च से अप्रैल के बीच में 2023 में स्टार्ट होने वाला है, लेकिन वो कब स्टार्ट होगा अभी तक फाइनली डेट अनाउंस नहीं किया गया है। जैसे ही डेट अनाउंस करती है पेटीएम तो मैं आपको जल्दी इन्फॉर्मेशन दूंगा। और केवाईसी सेंटर पे भी आप केवाईसी करवा सकते हैं, लेकिन आपको जो सिटी के हेड बीसी एजेंट है पेटीएम पेमेंट बैंक के, उनसे ही करवा सकते हैं। छोटे मोटे जो एजेंट होते हैं उनसे आप केवाईसी नहीं करवा सकते, वो भी डॉक्यूमेंट्स के सिस्टम में, यानी कि वीडियो कॉलिंग के जरिए या फिंगरप्रिंट के जरिए आप केवाईसी वेरिफिकेशन नहीं करवा सकते। आपको डॉक्यूमेंट्स का जेरॉक्स के नीचे सिग्नेचर करके ये सभी डॉक्यूमेंट्स जो है फॉरवर्ड करने पड़ते हैं, उसके बाद ही आपका केवाईसी वेरिफिकेशन सक्सेसफुली सबमिट होगा और केवाईसी कंप्लीट होगा। और मैंने कुछ दिन पहले ही एक केवाईसी किया है, जिस तरह मैंने किया वही एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ। I hope कि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई भी सवाल होगा कमेंट में जरूर कीजिएगा। Thank you.